Equivalent rational number. Okay, तो इक्विवेलेंट rational number होता क्या है? इक्विवेलेंट मतलब इक्वल। ओके, सिंपल सी बात है, बराबर। जो rational number equal, equivalent rational number है, सिंपल सा फॉर्म है। तो कैसे समझते हैं कि वो इक्विवेलेंट rational number है? Two rational number are said to be equivalent if the numerators and denominator of both rational number are improper और they are the reducible to be equal. अगर नोमिनेटर और डिनोमिनेटर अगर देखा जाए तो उनका जो स्मॉलेस्ट फॉर्म है, ठीक है, वो हमेशा इक्वल रहेगा, तो इक्विवेलेंट है। जैसे यहाँ पर देखिए one by two, two by four, इसको अगर हम स्मॉलेस्ट फॉर्म में लेंगे तो वन बाई टू आएगा। टेन बाई ट्वेंटी, इसको भी स्मॉलेस्ट फॉर्म में ले जाइए, वन बाई टू ही आएगा। Twenty five by fifty, one by two, forty nine by ninety eight, one by two. तो यानी हर कंडीशन में ये वन बाई टू ही आ रहा है, तो है तो इक्वल, बस इसको सेकेंड फॉर्म है, you can say that second form है, ठीक है। One by two, two by four, ten by twenty, ये सब हर इक्वल रहता है, बस नोमिनेटर और डिनोमिनेटर जितना से नोमिनेटर में मल्टीप्लाई करेंगे उतना ही से डिनोमिनेटर में मल्टीप्लाई करेंगे तो इक्विवेलेंट बन जाता है सेम। ओके, तो चलिए हम आज सबसे पहले ये समझेंगे कि दो rational number के बीच में कितने सारे और rational number हो सकते हैं। ऐसे तो दो rational number के बीच में इन्फिनिटिव rational number हो सकते हैं, लेकिन उसको फाइंड कैसे करना है इसके बारे में जिक्र करते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, ठीक है। दो नंबर rational number के बीच में कितने सारे और rational number हो सकते हैं। Method of determine the rational number between two numbers, ठीक है। तो कैसे दो नंबर के बीच में कोई और rational number हम फाइंड करते हैं, ठीक है। तो ऐसे दो नंबर के बीच में इन्फिनिटिव rational number हो सकता है। There are infinitive rational number between any two numbers. Okay, तो कैसे हम फाइंड करेंगे, ठीक है, समझते हैं। For determining the one और more than one rational number between two number, कोई दो नंबर है उसके बीच में एक या एक से ज्यादा rational number फाइंड करते हैं, कैसे करते हैं? मान लीजिए कि दो नंबर है, let's to be x and y are rational number. Okay, X and y are rational number, ठीक है, मान लेते हैं दो नंबर है एक्स और वाई। अगर दो नंबर है, इसमें एक तो बड़ा होगा एक छोटा होगा, तो सबसे पहले ये देखते हैं कि कौन बड़ा है कौन छोटा है। Okay, let's x and y are two number, बस यही मान लेते हैं। तो ये मान लेते हैं y is greater than x, y बड़ा है x से। ओके, अगर y x से बड़ा है और इसके बीच में हमें निकालना है Rational number, ठीक है, तो हमें क्या करना होता है कि दोनों को ऐड करके टू से डिवाइड करेंगे, एवरेज निकाल लेंगे। ठीक है, x plus y by two, तो ये हमारा तीसरा Rational number आ गया जो इन दोनों के बीच में है। किसके किसके बीच में है? X और y के बीच में है। क्लियर हो गया? चलिए एग्जाम्पल से समझते हैं। Find a rational number line between three and four. Three and four के बीच में Rational number अगर हमें फाइंड करना है तो कैसे फाइंड करेंगे? तो सबसे पहले देखते हैं कि कौन बड़ा है, सॉल्व करते हैं। तो four is greater than three, पता चल गया। इन दोनों के बीच में अगर निकालना है तो फॉर्मूला लगाएंगे, तो कैसे x plus y by two होता है, होता है ना, तो उसी तरह four plus three by two यानी सेवन बाई टू, तो फोर और थ्री के बीच में कौन है, सेवन बाई टू है। ठीक है, अगर इससे भी ज़्यादा निकालना हो, एक से ज़्यादा कि इनके बीच में कौन सा है, तो वापस हम इन दोनों को ले लेंगे। ठीक है, कैसे लेंगे, four plus seven by two by two. Okay, तो इसको सॉल्व कीजिए। ठीक है, तो क्या है फिफ्टीन बाई फोर, तो इनके बीच में एक और Rational number आ गया। सबसे पहले ये, इसके बाद फिफ्टीन बाई फोर, फिर सेवन बाई टू और थ्री। ओके, अगर इससे भी ज़्यादा फाइंड करना हो, इन दोनों के बीच में निकाल लीजिए, फिर इन दोनों के बीच में निकाल लीजिए, फिर इन दोनों के बीच में निकाल लीजिए, बस निकालते जाइए। और इस तरह से आप एक से ज़्यादा बहुत सारे Rational number निकाल सकते हैं दो Rational number के बीच में। बात समझ में आ रही है? चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए एक न्यू मेथड ले सकते हैं, इसको सेकेंड मेथड भी लिख सकते हैं कि Rational number दोनों दो नंबर के बीच में कैसे Rational number फाइंड करते हैं। When more than one rational number are determined, एक से ज़्यादा Rational number निकालना है और एक ही बार में, तो कैसे निकालेंगे। ओके, तो सबसे पहले हम ये करते हैं कि मान लेते हैं कि x और y दो Rational number है या दो नंबर है, सच y बड़ा है x से, ठीक है, हमें n Rational number निकालना है। X और y के बीच में कितना Rational number निकालना है, n Rational number निकालना है। बात समझ में आ रही है? तो अगर n Rational number निकालना है तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, डी निकालते हैं। और डी निकालते कैसे हैं, डी इक्वल टू होता है, बड़ा कौन है, मान लेते हैं y is greater than x, तो y माइनस एक्स, बड़ा मतलब छोटा को माइनस किए, कितना निकालना है, n निकालना है, तो n प्लस वन, एक ज़्यादा। यहाँ से हमें अगर d आ गया तो हम क्या करते हैं, जितना निकालना है x प्लस d, ठीक है, h plus two d, h plus three d, चलता जाएगा। कितना निकालना है, n निकालना है, तो h प्लस एन डी, ठीक है। और इससे पहले क्या आएगा, यहाँ पे x और यहाँ पे y, इन दोनों के बीच में निकल गया। तो सबसे पहले क्या लिख लेंगे, x एंड y, ठीक है, निकल गया इन दोनों के बीच में n rational number. तो आसान है, सबसे पहले d निकाल लीजिए, y माइनस x बाई n प्लस वन, जितना निकालना है उसे एक ज़्यादा बाई कर दीजिए बस। ओके, तो हो गया। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं कि कैसे निकालेंगे, और एक और तरीका भी देखते चलते हैं कि और एक मेथड हो सकता है क्या इससे भी आसान कुछ। मान लेते हैं थर्ड मेथड, इसको थर्ड मेथड बोल देते हैं, वो भी सेकंड की तरह ही है, थोड़ा बहुत डिफरेंस है। मान लेते हैं एक्स और वाई क्या है, दो rational number है, x and y are two number, ठीक है, ठीक है, या टू rational number या दो नंबर, rational number लो ज़्यादा आसान है, टू rational number. ओके, एक्स और वाई दो rational number लिए, तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, इसके डिनोमिनेटर को इक्वल करते हैं। डिनोमिनेटर को क्या करेंगे, इक्वल, ठीक है। अगर बाय द वे डिनोमिनेटर अगर इक्वल है तो जितना एन rational number निकालना है, ठीक है, कितना rational number निकालना है, find n rational number between, find n rational number between x and y, x and y, okay. तो एन rational number अगर निकालना है दोनों के बीच में तो कैसे निकालेंगे, दोनों का डिनोमिनेटर इक्वल है, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, मल्टीप्लाई करते हैं एन प्लस वन से, ऊपर और नीचे दोनों में, इधर से भी करेंगे एन प्लस वन, ठीक है, तो इसके वैल्यू में तो कोई चेंजेस नहीं आया और इसके बाद हम काउंट कर देंगे, निकल जाएगा। सपोज अगर इस तरह से आपको समझ नहीं आया हो तो थोड़ा सा एग्जाम्पल से समझते हैं। मान लेते हैं दो और तीन के बीच में फाइव Rational number निकालना है। दो और तीन के बीच में कितने Rational number निकालने हैं? फाइव। तो अगर फाइव Rational number अगर निकालने हैं तो क्या करेंगे, तो टू इंटू दोनों का डिनोमिनेटर तो वन ही है, है ना, तो two into five plus one क्या होगा, सिक्स बाई सिक्स, इसमें क्या होगा, सिक्स बाई सिक्स, तो ये हो गया ट्वेल्व बाई सिक्स और ये हो गया एटीन बाई सिक्स। इन दोनों के बीच में फाइव Rational number निकालना है, निकालना है ना, इसको थोड़ा इधर लिख लेते हैं। ओके, तो क्या होगा, यहाँ से निकालते हो thirteen by six, fourteen by six, fifteen by six, sixteen by six and seventeen by six. इन दोनों के बीच में फाइव Rational number निकल गया। लेकिन ये तभी पॉसिबल है जब दोनों का डिनोमिनेटर इक्वल हो। अगर इक्वल नहीं है तो सबसे पहले इक्वल कीजिए, फिर आप इस मेथड से निकाल सकते हैं। समझ में आई बातें? Find four rational number lying between three by five and two by eight. Three by five और टू बाई थ्री, सॉरी, इसके बीच में फोर Rational number फाइंड करना है। ठीक है, तो चलो करते हैं। तो सबसे पहले अपन डी निकालेंगे। डी कैसे निकालेंगे, तो सबसे पहले ये देखते हैं कि कौन बड़ा है, थ्री बाई फाइव बड़ा है या टू बाई थ्री बड़ा है। तो ये ऐसे देख के तो पता लगने से नहीं रहा कि कौन बड़ा है। तो सबसे पहले हम इसके डिनोमिनेटर को इक्वल कर लेते हैं और उससे हम डिसाइड करेंगे। ठीक है, तो इसके डिनोमिनेटर को इक्वल करने के लिए थ्री बाई थ्री से अगर मल्टीप्लाई करें नाइन बाई फिफ्टीन, और ये क्या है टू बाई थ्री, इसके डिनोमिनेटर को इक्वल करने के लिए फिफ्टीन लाने के लिए फाइव करेंगे तो टेन बाई फिफ्टीन। तो कौन बड़ा है, टेन बड़ा है नाइन से, यानी two by three is greater than three by five. Clear हो गया ये बात? ओके, तो जब ये इससे बड़ा है तो डी पहले फाइंड करते हैं। तो डी इक्वल टू क्या होता है, d equal to y minus x by n plus one, यही होता है। तो y यहाँ पे कौन है जो बड़ा है, two by three minus three by five, और कितना निकालना है फोर, फोर प्लस वन फाइव। तो यहाँ ले एलसीएम लिया, ठीक है, फाइव टेन नाइन, और यहाँ पे क्या होगा फाइव, तो वन बाई सेवेंटी फाइव, ये डी का वैल्यू आ गया। जब डी का value one by seventy five आ गया तो जब आगे बढ़ते हैं तो हमें कितना निकालना है, एस प्लस डी S plus two D, S plus three D होगा और एस प्लस फोर डी होगा, यही होगा क्योंकि इस चार ही निकालना है। ओके, तो चलिए निकाल लेते हैं। एस का वैल्यू हमें पता है कितना है, three by five, S equal to कितना है, थ्री बाई फाइव, तो three by five plus one by seventy five, clear है। तो इसको सॉल्व करेंगे तो क्या आएगा, सेवेंटी फाइव फिफ्टीन, जो भी रिजल्ट है यहाँ पर लिखेंगे forty five plus one, forty six by seventy five, ठीक है। सेकेंड वन क्या आएगा, टू डी, यानी कि three by five plus two by seventy five, clear है। तो इसमें बस टू ऐड हो रहा है तो forty seven by seventy five हो जाएगा, यहाँ वन ऐड था तो थोड़ा कॉमन सेंस लगा के जल्दी से भी सॉल्व कर लेंगे। तो नेक्स्ट वाला थ्री बाई सेवेंटी फाइव अगर आएगा तो वही चीज़ आएगा forty eight by seventy five, है कि नहीं। और नेक्स्ट यहाँ से और आगे देख लेते हैं तो three by four by seventy five, अगर फोर बाई सेवेंटी फाइव आ गया तो नेक्स्ट क्या होगा, forty nine by seventy five. Clear हो गया बात। तो यहाँ से अपन सॉल्व कर लेते हैं सारा। अगर दूसरी मेथड की बात करते हैं, यहाँ से अगर और आगे बढ़ते हैं तो दूसरा मेथड यूज कर, अगर दूसरी मेथड की अगर हम बात कर रहे हैं तो क्या होगा, नाइन बाई फिफ्टीन और टेन बाई फिफ्टीन दोनों का डिनोमिनेटर इक्वल है, तो डिनोमिनेटर इक्वल रहेगा तो फोर निकालना है तो फाइव से मल्टीप्लाई कर देंगे, से मल्टीप्लाई करो तो ये हो गया forty five by seventy five. अगर इसमें मल्टीप्लाई करेंगे फाइव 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 से तो फिफ्टी बाई सेवेंटी फाइव, ठीक है। तो इन दोनों के बीच में निकालना है हमें, इन दोनों के बीच में ही निकालना है ना, तो इन दोनों के बीच में क्या होगा, इससे बढ़ाइए forty seven by seventy five, forty eight by seventy five, forty nine by seventy five, clear हो गया ये। तो सेम रिजल्ट आ रहा है लेकिन थोड़ा मेथड डिफरेंट है, तो ऐसे भी निकाल सकते हैं। ये कोई ज़रूरी नहीं है कि आपका भी रिजल्ट सेम है, आप अगर दूसरे मेथड भी यूज करेंगे तो भी रिजल्ट आएंगे। इनके बीच में होना चाहिए, थ्री बाई फाइव और टू बाई थ्री के बीच में होना चाहिए, और दो नंबर के बीच में इन्फिनिटिव rational number होते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। देखिए find five rational number between minus five and minus six. Minus five और माइनस सिक्स के बीच में फाइव rational number निकालना है, तो इन दोनों में बड़ा कौन है, minus five is greater than minus six. तो सबसे पहले डी निकाल लेते हैं, ठीक है। तो ये तो एक्स हो गया, ये वाई हो गया, तो y minus x by n plus one, ये हो गया d. Minus five plus six माइनस माइनस ये क्या हो जाता है, प्लस, कितना निकालना है, four, four plus one five. तो यहाँ पे जो रिजल्ट आया वो क्या आया, वन बाई फाइव। तो डी का वैल्यू वन बाई फाइव हो गया। तो Rational number निकालना है तो अपन निकाल लेते हैं, एक्स प्लस डी, एक्स का वैल्यू क्या है माइनस थ्री, डी का value one by five, two D two by five, three D three by five, four D four by five, इस तरह से आ गया। जब इसको सॉल्व करेंगे तो आपको क्या होगा, thirty thirty minus one minus twenty nine by five, इधर सेम आएगा, दो कम हुआ, twenty eight by five, twenty seven by five, twenty six by five. ठीक है, सेकेंड मेथड भी निकालेंगे तो भी हो जाएगा। अगर फाइव बाई फाइव करो कितना आया, माइनस थर्टी बाई फाइव आया, और इसका कितना आएगा, ट्वेंटी फाइव बाई फाइव आएगा। इन दोनों के बीच में निकालना है, थर्टी बाई फाइव, ठीक है, ट्वेंटी नाइन बाई फाइव, क्योंकि ये माइनस में बढ़ेगा तो कम होगा ना, twenty eight by five, twenty seven by five और ट्वेंटी सिक्स बाई फाइव आ गया। तो ये चारों रिजल्ट आ गए, इनके बीच में ये चार Rational number है, तो इस तरह से भी निकाल सकते हैं। ठीक है, चाहे वो पॉइंट में हो, चाहे डेसिमल्स में हो या natural number में हो, जैसे भी हो हम इस सब का निकाल लेंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ठीक है, देखिए irrational number, the number which can not be express in form of p by q, where p by q both are the integers and q does not equal to 0 is called the irrational number. That is जो p by q के फॉर्म में नहीं है, root two, root three, pi, this number zero point zero one zero one one zero one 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 zero one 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 one. तो कहने का मतलब ये इस तरह का डेसिमल्स होता है, ठीक है, कि जो रिपीट भी नहीं हो रहा है और जो फिनिट भी नहीं हो रहा है, यानी कि नाइदर टर्मिनेटिंग नॉन रिपीटिंग। तो इस तरह का जो डेसिमल्स है वो इरेशनल कहलाते हैं। अगर ये रिपीट होता, रेकरिंग आता, तो फिर हम Rational numbers बोलते। तो इसके बारे में थोड़ा देर बाद चर्चा करेंगे या नेक्स्ट वीडियो में चर्चा करेंगे, ठीक है। तो इसको लाइन पर कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, रूट को लाइन्स पे कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, Rational number को लाइन पे कैसे रिप्रेजेंट करेंगे। तो सबसे पहले जिस तरह से हमने पढ़ा कि दो Rational number के बीच में इन्फिनिटिव Rational number होते हैं, उसी तरह दो irrational number के बीच में इन्फिनिटिव Irrational number होते हैं, ठीक है। तो हम ये कैसे फाइंड आउट करेंगे, तो ये देखते हैं पहले।
Find irrational number between two and three, इनके बीच में irrational number फाइंड करना है तो कैसे फाइंड करेंगे? तो इसका एक सिंपल सा फिनोमिना होता है। तो मान लेते हैं कि दो नंबर्स होता है और irrational number फाइंड करना है, तो इसके लिए क्या करते हैं, सबसे पहले कि दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे और रूट के अंदर डाल देंगे। तो यानी बोल सकते हैं कि root over two into three equal to root over six. तो ये टू और थ्री के बीच में आएगा, लेकिन ये क्या है, इरेशनल है। ठीक है, अगर हम जानते हैं इरेशनल है कि नहीं है, इसका स्क्वायर करेंगे फोर, इसका स्क्वायर करेंगे नाइन, इसका स्क्वायर करेंगे सिक्स, तो फोर और नाइन के बीच में है सिक्स, यानी ये इरेशनल भी है और इन दोनों के बीच में भी है। ओके, बात समझ में आ रही है? तो दो irrational number के बीच में इस तरह से एक नया irrational number फाइंड कर लेंगे। अगर एक से ज़्यादा irrational number फाइंड करना हो तो मोर देन वन, तो क्या करेंगे? तो सपोज एक और एग्जाम्पल लेते हैं, find two irrational number between two and two point five, find two and two point five, ठीक है, find two irrational number between two and two point five, इनके बीच में अगर दो irrational number निकालना हो तो फिर क्या करेंगे? तो पहला ही मेथड यूज करते हैं। तो सबसे पहले क्या करेंगे, root over two into two point five, बात समझ में आ रही है? इक्वल टू क्या होगा, फाइव, क्या होगा, फाइव। तो इनके बीच में तो आ गया लेकिन एक ही आया। अब इससे ज़्यादा निकालना हो तो क्या करेंगे? ओके, तो इससे ज़्यादा निकालना हो तो जो स्मॉलेस्ट नंबर है पहले चूज करते हैं कि कौन ज़्यादा बड़ा है। ठीक है, तो स्मॉलेस्ट जो नंबर है उस पे आते हैं two into root over five, फिर होल ओवर। क्लियर है? ओके, तो अब ये चेकआउट करते हैं कि दोनों इनके बीच में है कि नहीं है। ठीक है, और नेक्स्ट क्या था, रूट ओवर फाइव, ये दोनों इनके बीच में है कि नहीं है। ठीक है, देखिए अगर टू का स्क्वायर करते हैं तो क्या होगा, फोर, और टू पॉइंट फाइव का सिक्स पॉइंट टू फाइव होगा, होगा कि नहीं होगा, इसका फाइव होगा, तो फोर और सिक्स पॉइंट फाइव के बीच में तो ये आ गया। अब ये है कि नहीं, इसका स्क्वायर करो तो ये क्या होगा, two into root over five होगा।
ठीक है, तो इसको सॉल्व आउट करेंगे। तो अगर इसकी बात करते हैं root over two into root five, अगर इसकी बात करते हैं तो जब इसकी बात करते हैं तो इसका स्क्वायर ये होगा, इसका यानी फाइव अगर है by the way two into root over five है, इसका स्क्वायर करेंगे तो ये क्या आएगा, two into two point something तो आता ही होगा, टू से तो ज़्यादा ही आएगा, फाइव का रूट टू से ज़्यादा होगा, फोर का रूट टू होता है तो फाइव से टू से ज़्यादा होगा, यानी इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो ये डेफिनेटली फोर पॉइंट समथिंग आएगा, फोर से ज़्यादा होगा, ठीक है, आएगा कि नहीं। तो इसका स्क्वायर फोर आ रहा है, इसका स्क्वायर फाइव आ रहा है, इसका सिक्स पॉइंट टू फाइव, तो ये दोनों नंबर जो है फोर से तो ज़्यादा है लेकिन सिक्स पॉइंट टू से कम है, इसका मतलब ये है कि ये सही है, ठीक है। तो क्या होगा इन दोनों के बीच Rational number ये होगा। तो इस तरह से दो Rational number के बीच में इन्फिनेटिव Irrational number भी निकाला जा सकता है। मेथड तो समझ में आ गया आपको, ठीक है। चलिए नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, बाय, टाटा।